Hello friends, welcome back to my channel. मैं अपना चैनल Capt.Satabdi Chatterjee में आप सबको और एक बार स्वागत करती हूँ। अभी तक जिस किसी ने भी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से कर लीजिए, ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो बनाऊँ उसका नोटिफिकेशन तुरंत आप तक पहुँचे। एंड पास में जो बेल आइकन है उसमें ऑल टाइप आप ज़रूर प्रेस करिएगा, तो ही ये फैसिलिटी आपको मिलेगा। एंड ये जो टोटल सब्सक्रिप्शन लेने का जो टोटल प्रोसेस है ये फ्री है, तो आप आराम से कर सकते हैं। देखिए, आज मैं ये वीडियो लाने का एक बहुत ज़्यादा ज़रूरत इसलिए महसूस कर रही हूँ। इस वीडियो बनाने का दो मकसद है। एक तो है कि आपको इस विषय में जानकारी मिल जाए और आप खुद को खुद प्रोटेक्ट कर पाए। सेकंड विषय ये है कि इतना सारा जो वैकेंसीज आ रहा है केबिन क्रू का, इंटरनेशनल डोमेस्टिक बोथ, इसमें जो ग्रुप डिस्कशन राउंड होता है उसमें जो करंट अफेयर्स पूछा जाता है, मेरा आ, मुझे तो लगता है कि ये जो सब्जेक्ट है इससे ज़्यादा करंट अफेयर्स, मतलब इससे ज़्यादा कुछ प्रॉक्सिमेट नहीं हो सकता कि जिसके विषय में आपको बोला जाए, मतलब कुछ टाइम के लिए बोलने के लिए बोला जाए या फिर ग्रुप डिस्कशन करने के लिए बोला जाए। समझ ही गए होंगे मैं किस विषय में बात कर रही हूँ। यस, मैं बात कर रही हूँ CORONAVIRUS के विषय में। देखिए, आप लोगों ने सुना होगा CORONAVIRUS के बारे में, बट आपको पता नहीं है डिटेल्स में भी, because most of the time होता क्या है कि आप न्यूज़ फॉलो नहीं करते हैं, ना तो आप न्यूज़ सुनते हैं ना आप न्यूज़पेपर पढ़ते हैं। तो in that case and Google में भी आप सर्च करेंगे तो ये सब सब्जेक्ट आप हार्डली सर्च करते हैं। बट ये जो चीज़ है ये बहुत ही ध्यान देने वाला विषय है, खुद का करियर के लिए, खुद का हेल्थ के लिए भी, एट द सेम टाइम खुद का करियर के लिए भी, जो आने वाला जो वैकेंसीज है उसमें पूछा जा सकता है। मैं आपको फ्यू टिप्स बता दूं। देखिए, सब्जेक्ट तो बहुत बड़ा है, बहुत ज़्यादा, बहुत कुछ जानकारी, हर जानकारी शायद मुझे भी नहीं है, बट जहाँ तक मेरा जानकारी है, ये जानकारी के हिसाब से मैं आपको कुछ सही इन्फॉर्मेशन एंड कुछ टू द पॉइंट इन्फॉर्मेशन आपको दे रही हूँ, जो अगर आप ध्यान में रखेंगे खुद को भी प्रोटेक्ट कर सकते हैं, at the same time interview में भी आप कुछ बोल पाएंगे, आपका कुछ सब्जेक्ट होगा बोलने का। देखिए, CORONAVIRUS अब सभी जानते हैं चीन के वुहान शहर से, आ, सिटी से आया हुआ है। एंड ये वायरस कैसे आया इसके विषय में कई बातें आ रहा है। बेसिक जो चीज़ है कि जो कच्चा मांस होता है, जैसे चाइनीज़ लोग काफ़ी खाते हैं, जो आधा पका हुआ जो आ, मांस होता है वो खाने से ये वायरस होता है, ये वायरस फैलता है। बट जो चीज़ मेन बार बार सामने आ रहा है कि क्योंकि चीन में ये वायरस एक पर्टिकुलर लेबोरेटरी से आ, मतलब फैलाया, तो इसीलिए सब सोच रहे कि चीन शायद जैविक हथियार बनाने के प्रयास कर रहा था एंड उसी के किसी भी गलती के वजह से ये ये जो वायरस है ये पूरा दुनिया में फैल गया।
आपको अगर जैविक हथियार के बारे में पता नहीं है तो मैं कुछ विषय आपको बता दूं। देखिए, जैविक हथियार होता है क्या, जैसे हम लोग कोई भी युद्ध बोलिए या कोई भी आ, किसी भी एक परिस्थिति में हम लोग न्यूक्लियर पावर यूज़ करने के लिए बोलते हैं, ये न्यूक्लियर पावर से भी बहुत ज़्यादा खत मतलब खतरनाक है, क्योंकि इसमें क्या होता है कि इंसान के अंदर एक वायरस चला जाता है एंड ग्रेजुअली वो ख़त्म हो जाता है, उसका ब्रेन काम करना बंद कर देता है, उसका एनाटॉमी फिजियोलॉजी में हर प्रकार का चेंज हो जाता है, इस, उसका मौत हो जाता है एंड खाली एक पीढ़ी तक नहीं कई जनरेशन तक इसका इफेक्ट रह जाता है। अगर कोई प्रेग्नेंट वुमेन हो या कोई लेडी का, क्योंकि अगर उनका जो नेक्स्ट जनरेशन है उसमें भी ये वायरस फैलता है, तो इसीलिए ये बहुत ज़्यादा हानिकारक तो है ही है एंड ख़तरनाक भी है। And at the same time सबसे जो इम्पॉर्टेंट बात है कि अगर एकदम हवा ना चले, मतलब स्टिल अगर विंड, मतलब विंड कंडीशन अगर एकदम ज़ीरो हो, स्टिल हो, कोई विंड स्पीड ना हो, तो भी ये वायरस कई मिनटों में लाखों लाखों लोगों को अफेक्ट कर सकता है। इनका जो स्प्रेड करने का जो रेट है वो बहुत ज़्यादा है। तो आप समझ ही सकते हैं तो किस हर परिस्थिति में कि इसका लोग बोलते हैं कि वायरस को फैलने के लिए, कोई बैक्टीरिया फैलने के लिए विंड की ज़रूरत होती है, बट इस वायरस के लिए नहीं होता है, ये इतना ज़्यादा खतरनाक है। अब तक 125 देश में ये वायरस पहुंच चुका है एंड सब देश जूझ रहे हैं इसको, इसका आ, मतलब इससे आ, फाइट करने के लिए तैयार हो रहा है अपने अपने चीज़ से। बट सबसे ज़्यादा मतलब आ, जो बैड पॉइंट है इसका कि इसका अभी तक कोई टीका नहीं इन्वेंट हुआ। हालांकि थाईलैंड ने दावा कर रहा है कि वो लोग बना चुका है इस वायरस को जूझने के लिए टीका, बट कोई ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन अभी तक आया नहीं है। तो आपको करना क्या है, आपको बहुत सतर्क रहना है। कहीं पे भी आप, अगर आपको बुखार है या फिर आप आ, मतलब आपका ज़ुकाम है, सर्दी है, एट द सेम टाइम आपका कोई ब्रीदिंग प्रॉब्लम हो रहा है, तो इमीडिएटली आपको डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा। एंड इसका आ, जो चीज़ है कि अगर कोई बहुत ज़्यादा पब्लिक प्लेस में आप जाइए जाएंगे तो definitely it is advisable to wear mask. आप मास्क पहन के जाइए जहाँ से जो ये जो संक्रमण का ज़्यादा पॉसिबिलिटीज़ होता है उस एरियाज़ में। सेकेंड थिंग इज दैट कि आपको कहीं भी बार बार अपना हाथ जो है गर्म पानी से, साबुन से धोना पड़ेगा, कोई भी कुछ खाने से पहले, या you know खुद को हाइजीनिकली अच्छा रखना पड़ेगा कि ताकि कोई भी uh, संक्रमण का इनका चीज़ आपके अंदर ना हो, ना आए जल्द से। देखिए, भारत तो इस विषय में काफ़ी हमारे जो डॉक्टर्स है या हमारा जो हॉस्पिटल फैसिलिटी है काफ़ी कुछ डेफिनेटली कर रहे हैं। टाइम टाइम पे हमारे मंत्रिमंडल से भी काफ़ी अपडेट आ रहा है कि वो लोग क्या कर रहे हैं। But at the same time आप जानते हैं कि ये भी चीन मतलब चाइना में कई फ्लाइट्स जाने का रद्द कर दिया गया है एंड वहाँ पे आना जाना का जो वीज़ा है उसको भी रोक दिया गया। वहाँ से अगर कोई आ, मतलब आना चाहता है तो सबसे पहले भारतीय जो एम्बेसडर है, एम्बेसी है चाइना में, उनसे कांटेक्ट करने के लिए बोला जा रहा है। आपको और एक बात बताऊं आपको जानकारी के लिए कि चाइना में कुछ इंडियन जो फंसे हुए थे वहाँ से 700 करीब इंडियंस को ऑलरेडी ले आ चुके हमारे सरकार ने। एंड यहीं पे दिल्ली के पास ही गुड़गांव में मानेसर बोल के एक जगह है, वहीं पे कमांड हॉस्पिटल में उन लोगों को रखा गया है चौदह दिन के लिए। एंड उन लोगों का डिफरेंट जांच होगा, देखा जाएगा कि उनके अंदर कोई भी इनका वायरस है या नहीं। उसके साथ साथ जो भी चाइना से आ रहे हैं, आपको पता है कि एयरपोर्ट में ही उसका जांच हो रहा है। सेकेंड थिंग is that कि आप जानते हैं कि भारत के डिफरेंट राज्य में ये ऑलरेडी फैला मतलब सस्पेक्ट किया गया है कि बहुत सारे लोगों को ऐसे सिम्टम होने से हॉस्पिटल लिया जा रहा है, जैसे बंगाल, उत्तर प्रदेश, दिल्ली, उड़ीसा, ये सब जगह में। बट केरल में अभी तक इसका सबसे ज़्यादा खतरनाक परिस्थिति है। वहाँ का सरकार भी, केरल की सरकार भी इसको आपातकालीन परिस्थिति घोषणा कर दिया है क्योंकि वहाँ पे संक्रमण ज़्यादा हो रहा है। आप इस बात का ध्यान रखिए, खुद को आप आ, थोड़ा सा आ, मतलब प्रोटेक्ट करके रखिए हैं। और एक बात है कि कई लोग ये सोचते हैं, पूछना मतलब कई लोगों के दिमाग पे ये सवाल आ रहा है कि जैसे चाइना से आए हुए कोई सामान, जैसे कई चाइना बाज़ार होता है या कोई सामान होता है, उसको छूने से क्या ये रोग फैल मतलब आपके अंदर आएगा। देखिए, इसका तो अभी तक कोई पुष्टिकरण नहीं हुआ है, बट एक एक स्टैटिस्टिक्स ये भी बताता है कि 2003 में जो सार्स वायरस आया हुआ था वो भी चाइना से ही आया हुआ था। उसमें कोई भी कोई अगर छींकता था या कहीं पे थूकता था तो उसमें 24 आवर्स तक उसका जो संक्रमण का जो जीवाणु था उसके अंदर रह जाता था एंड कोई भी अगर उसको टच करता था तो उसको वो चीज़ हो जाता था। जहाँ तक CORONAVIRUS का सवाल है, उनका जो आ, संक्रमण का जो पीरियड है कई महीनों है। इनमें आप सोचिए कि कई ट्वेंटी फोर आवर्स था, उसमें कई महीनों है, तो आप समझ ही सकते हैं कि इनमें से अभी तो कोई फाइनल कुछ नहीं बोला गया है, बट हो सकता है इनफैक्ट भविष्य में ये भी आ सकता है कि वहाँ छूने से भी ये चीज़ हो सकता है। दरअसल आपको जो करना है इस विषय को लेके थोड़ा सा ये वीडियो बार बार देख के कुछ पॉइंट्स अपने अंदर ले लीजिए, ताकि इंटरव्यू में आपको पूछा जाए तो आप इसके विषय में बोल पाए। उसके साथ साथ खुद को भी आप प्रोटेक्ट करिए एंड आप जो भी मैंने बताया उसको थोड़ा सा फॉलो करने की कोशिश करिए। So this is all about, that was all about the CORONAVIRUS from my side, जो आपको थोड़ा सा नॉलेज आपको देगा एंड अगर आपको कुछ बोलने के लिए बोला जाएगा आप कुछ सेंटेंसेस इसके ऊपर बोल पाएंगे। सो, uh, आज का ये वीडियो मैं यहीं पे ख़त्म करती हूँ। मैं फिर आऊँगी नए सब्जेक्ट के साथ। ये अगर आपको अच्छा लगे लाइक शेयर ज़रूर करिएगा एंड कमेंट भी ज़रूर करिएगा। तो चलिए this is enough for today, फिर मिलते हैं नए सब्जेक्ट के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।